पश्चिम बंगाल के राज्यपाल श्रीमान केसरीनाथ जी त्रिपाठी, राज्य के मुख्यमंत्री आदरणीय ममता जी, केंद्र में मंत्री परिषद के मेरे साथी श्रीमान नरेंद्र सिंह जी तोमर, श्रीमान विष्णुदेव साय जी और इसी धरती के संतान आपके लोकप्रिय सांसद, जुझारू नेता और मंत्री परिषद के मेरे साथी श्रीमान बाबुल सुप्रियो जी, श्रीमान मोलय घटक जी, श्रीमान राकेश सिंह जी, श्रीमान एस सी एस वर्मा जी और विशाल संख्या में पधारे हुए मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, आज राष्ट्र को ये आधुनिक स्टील की इकाई समर्पित करते हुए मैं गर्व महसूस कर रहा हूं। कोई इसको कहे, कोई उसको कहे, लेकिन आज का अवसर तो हम सबको गर्व देने वाला है। अभी मैं आदरणीय मुख्यमंत्री जी को सुन रहा था, उन्होंने बहुत ही अच्छी बात बताई और उन्होंने कहा कि केंद्र और राज्य हम मिलकर के जितना काम करेंगे, देश उतना तेजी से आगे बढ़ेगा। भारत के संविधान में फेडरल स्ट्रक्चर तो दिया है, लेकिन दुर्भाग्य से आजादी के बाद कई वर्षों तक केंद्र और राज्य के संबंधों में हमेशा तनाव रहा। केंद्र में बैठे हुए लोग मानते थे हम कुछ खास है और राज्यों को वो कुछ गिनते ही नहीं थे।
मैं भी बहुत लंबे अरसे तक राज्य का मुख्यमंत्री रहा हूं और इसलिए मुझे भली भांति पता है कि केंद्र का राज्यों के साथ ये व्यवहार देश का भला नहीं करेगा। और इसलिए हमने आते ही एक बहुत बड़ा परिवर्तन लाया, cooperative federalism की बात कही, कोऑपरेटिव कॉम्पिटिटिव federalism की बात कही, NITI Aayog का निर्माण किया और अब दिल्ली अकेला देश नहीं चलाएगा, अब देश एक खंभे पर नहीं, सभी राज्यों का एक एक खंभा मिलाकर के 30 खंभों पर देश आगे बढ़ेगा, ये हमने सोचा है। TEAM INDIA, मैं डे वन से कह रहा हूं, TEAM INDIA के बिना हिंदुस्तान प्रगति नहीं कर सकता है। प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्री ये मिलकर के एक टीम है, ये टीम हिंदुस्तान को आगे बढ़ाएगी। दल कोई भी हो, लेकिन दल से बड़ा देश होता है। और TEAM INDIA के कारण प्रगति कैसे होती है? आज एक बीमार इकाई ताकत के साथ खड़ी हो गई, हजारों लोगों के लिए नौकरी के अवसर मिल गए। हिंदुस्तान को स्टील के क्षेत्र में आगे बढ़ाने में ये Burnpur की धरती, ये बंगाल की धरती काम आई। अगर यहां के मुख्यमंत्री ने, यहां की सरकार ने रोड़े अटकाए होते तो ये काम संभव नहीं होता। मिलकर के काम करते हैं तो परिणाम मिलता है। ये TEAM INDIA का सफलता का उदाहरण है कि आज हम देश को ये इकाई समर्पित कर रहे हैं। दो दिन पहले आपने देखा होगा, 41 साल से, 41 ईयर से एक मामला लटका हुआ था।
बंगबंधु मुजीबुर रहमान के जमाने से ये मामला लटका हुआ था, लेकिन अभी दो दिन पहले बांग्लादेश और भारत के बीच जो सीमा का विवाद चलता रहता था, तनाव रहता था, उसका समाधान हुआ। कैसे हुआ? TEAM INDIA के कारण हुआ। ममता जी ने, बंगाल की सरकार ने, आसाम ने, त्रिपुरा ने, मेघालय ने, मिजोरम ने दिल्ली सरकार के साथ कंधे से कंधा मिलाकर के फैसला किया। सभी राजनीतिक दलों ने फैसला किया और पहली बार ये देश गर्व कर सकता है कि राज्यसभा हो या लोकसभा, दोनों सदनों में एक भी मत विरोध में नहीं पड़ा, सबके सब मत एक साथ पड़े और TEAM INDIA का ये दर्शन हम पूरी दुनिया को दिखा पाए। सारे विश्व के लिए भारत की संसद का ये निर्णय, TEAM INDIA का ये निर्णय, केंद्र और राज्य के साथ मिलकर के चलने के प्रयास का परिणाम कि आज समस्याएँ दुनिया के किसी देश के साथ भी सुलझाई जा सकती है। अगर TEAM INDIA का भाव हो, अगर विदेशों से समस्याएँ सुलझाई जा सकती हैं तो घर में तो बहुत आसानी से सुलझाई जा सकती है। और इसलिए हमारी पूरी कोशिश है। अब देखिए, अभी फोर्टीन्थ फाइनेंस कमीशन हमने शब्दशः स्वीकार किया और उसका परिणाम क्या आया? एक जमाना था जब दिल्ली सरकार की तिजोरी में देश की 60-65% संपत्ति रहती थी, 60 टू 65%, और 35-40% में सभी राज्यों की खजाने में पैसे रहते थे। हमने आने के बाद जो फैसले किए उसका परिणाम ये आया है कि आज हिंदुस्तान का तो टोटल जो खजाना है उस खजाने का 62% राज्यों के खजानों में और सिर्फ 38% दिल्ली के खजाने में है। ये बदलाव हम लाए हैं क्योंकि विकास करना है तो राज्यों की मदद के बिना हो नहीं सकता है। विकास करना है तो राज्यों और दिल्ली मिलकर के काम करेंगे तभी संभव होता है। और इसका ये उदाहरण है, ऐसे बहुत उदाहरण बन सकते हैं जिसको लेकर के हमारा चलने का प्रयास है। और मैं मानता हूं हिंदुस्तान का जो नक्शा देखें तो मैं पहले दिन से ही मानता हूं कि भारत के विकास में सामाजिक स्तर पर असंतुलन है, आर्थिक स्तर पर असंतुलन है, शैक्षणिक स्तर पर असंतुलन है, लेकिन साथ-साथ भौगोलिक स्तर पर भी असंतुलन है। हिंदुस्तान का पश्चिमी किनारा देखिए, केरल हो, कर्नाटक हो, गोवा हो, महाराष्ट्र हो, राजस्थान हो, दिल्ली हो, हरियाणा हो, पंजाब हो, आपको पश्चिमी छोर पे आर्थिक गतिविधि तेज नजर आती है, लेकिन हिंदुस्तान का पूर्वी क्षेत्र उपेक्षित रहा। हिंदुस्तान के पूर्वी क्षेत्र, चाहे पूर्वी उत्तर प्रदेश हो, चाहे बिहार हो, चाहे बंगाल हो, उड़ीसा हो, चाहे आसाम हो, चाहे नॉर्थ ईस्ट हो, बहुत ही शक्तिशाली राज्य है। यहां के लोग सामर्थ्यवान हैं, प्राकृतिक संपदाओं के भंडार भरे पड़े हैं, लेकिन फिर भी विकास के दौर में पीछे रह गए। अगर भारत मां को हमें भव्य रूप से देखना है तो भारत मां का एक अंग अगर बीमार होगा तो भारत माता कभी मजबूत नहीं हो सकती है। और इसलिए, इसलिए हमारा सपना है हिंदुस्तान के पूर्वी हिस्से को सबसे अधिक ताकतवर बनाना, हिंदुस्तान के पश्चिमी छोर की बराबरी में लाके खड़ा कर देना। और अगर बंगाल मजबूत नहीं बनता, कोलकाता मजबूत नहीं बनता, तो हिंदुस्तान का पूर्वी हिस्सा भी मजबूत नहीं हो सकता है। और इसलिए मां भारती को मजबूत बनाने के लिए भारत के इस भूभाग को भी ताकत देने की आवश्यकता है। सेकंड ग्रीन रिवॉल्यूशन हम सपना तो देख रहे हैं, लेकिन ये सेकंड ग्रीन रिवॉल्यूशन कहां होगा? मैं साफ देख रहा हूं, सेकंड ग्रीन रिवॉल्यूशन के लिए सबसे अधिक उर्वरा भूमि कहीं है, सबसे अधिक ताकत कहीं है, तो वो पूर्वी हिंदुस्तान में है। चाहे पूर्वी उत्तर प्रदेश हो, चाहे बिहार हो, उड़ीसा हो, बंगाल हो, आसाम हो, नॉर्थ ईस्ट हो।
विपुल मात्रा में पानी है, जमीन भी बहुत मात्रा में है। अगर किसानों का कल्याण करना है, देश का पेट भरना है, तो हिंदुस्तान की सेकंड ग्रीन रिवॉल्यूशन इसी धरती पर केंद्रित करके किया जा सकता है और आने वाले 5-10 साल में सारा गांव का आर्थिक जीवन बदला जा सकता है। और हम इस विजन के साथ देश को नई ऊंचाइयों पर ले जाने के लिए प्रयास कर रहे हैं। आप जानते हैं 2014 के ये दिवस चुनाव के दिवस थे। चारों तरफ राजनीतिक दल एक दूसरे पर हमला कर रहे थे। हम भी बंगाल में आए थे, हम भी हमला कर रहे थे और लोग हम पर हमला कर रहे थे। लेकिन विचार क्या आते थे? 2014 के फरवरी, मार्च, अप्रैल, अखबार देख लीजिए, एक ही बात आती थी, कोयले का घोटाला, 1,76,000 करोड़ का घोटाला, स्पेक्ट्रम का घोटाला, पनडुब्बी का घोटाला, पानी में घोटाला, जमीन पे घोटाला, आसमान में घोटाला, घोटाले ही घोटालों की खबरें हम पूरी देर सुनते आते थे। भाइयों बहनों, आज एक साल हो गया दिल्ली में नई सरकार को। अखबार में खबर आती है तो क्या आती है? कोयले के घोटाले की खबर नहीं आती है। खबर आती है तो कोयले की नीलामी की खबर आती है। और 1,76,000 करोड़ के घोटाले को निकल करके आज 3 लाख करोड़ रुपया सरकारी खजाने में जमा होने का खबर आता है। भाइयों बहनों, अगर विश्वास के साथ काम किया जाए, ये कोयले की खदानें कहां है? हिंदुस्तान के पूर्वी इलाके में है। जिसके पास इतनी प्राकृतिक संपदा हो, ये राज्य गरीब नहीं रहना चाहिए। और इसलिए हमने नीतिगत परिवर्तन किया। हमने कहा कोयले की खदानों का ऑक्शन होगा। पहले क्या होता था? किसी नेता के घर से चिट्ठी आती थी कि ये कोयले की खदान उसको दे दो, और किसी को पूछे बिना दे देते थे। सरकारी खजाने में एक नया पैसा नहीं आता था। ये सारा हमने बंद कर दिया, पुराना खत्म कर दिया, ऑक्शन किया।
और ये, ये भी तय किया कि ऑक्शन में जो पैसा आएगा, कोयले के ऑक्शन में जो पैसा आएगा, वो पैसा दिल्ली की तिजोरी में नहीं, उस राज्य के खजाने में जाएगा, ताकि वो सरकार राज्य का भला कर पाए, राज्य का भला कर पाए। इसका लाभ पश्चिम बंगाल को भी मिल रहा है, झारखंड को मिल रहा है, छत्तीसगढ़ को मिल रहा है। जहां जहां पर कोयले की खदानें हैं उन राज्यों को मिल रहा है। पहली बार गरीबों के लिए काम करने वाली सरकार ने एक बड़ा महत्वपूर्ण निर्णय किया। हमारे देश में खनिज संपदा हो, कोयला हो, ज्यादातर जहां आदिवासी लोग रहते हैं उस इलाके में है, जंगलों में है। कोयला तो जाता था, खनिज संपदा जाती थी, लेकिन उस जिले के गरीबों का, आदिवासियों का भला नहीं होता था। हमने तय किया है उन जिलों में एक फाउंडेशन बनाया जाएगा, इस रॉयल्टी का कुछ हिस्सा उस फाउंडेशन में डाला जाएगा और वो पैसे उस जिले के नागरिकों की भलाई के लिए होगा, चाहे उनको शिक्षा देनी होगी, आरोग्य देना होगा, घर देना होगा, पानी पहुंचाना होगा, ये पैसे उनके लिए खर्च आएंगे। अभी मुझे छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री मिले थे, उन्होंने बड़ी मजेदार बात बताई। उन्होंने कहा, साहब ये खदानों की रॉयल्टी से आने वाले पैसों से ये जो फाउंडेशन बनेगा इसमें अरबों खरबों रुपये आने वाले हैं और उसके कारण हमारे ये जो ट्राइबल डिस्ट्रिक्ट है उसको अब हमें सरकारी तिजोरी से शायद पैसा ही नहीं देना पड़ेगा और शायद और राज्यों की तुलना में वो तेज गति से आगे बढ़ने वाले राज्य बन जाएंगे। अगर नीतिगत परिवर्तन करते हैं, दीर्घ दृष्टि से नीतियों का निर्माण करते हैं, तो राष्ट्र के विकास को कैसे बदला जा सकता है, इसका हमने उदाहरण देखा है। भाइयों बहनों, ये कैसा देश है कि हम आयरन और विदेशों में एक्सपोर्ट करते रहे, निकास करते रहे, कच्चा माल देते रहे और स्टील विदेशों से मंगवाते रहे। भाइयों बहनों, ऐसा तो देश नहीं चल सकता कि हम गेहूं बाहर भेजें और चपाती बाहर से अंदर लाए, ऐसा नहीं हो सकता।
अगर आयरन और हमारा है तो स्टील भी हम बनाएंगे, नौजवानों को रोजगार देंगे। और ये देश ये सपना देख करके चलता है कि 2020 में आज हम दुनिया में जिस जगह है उससे दो कदम आगे चल सकते हैं कि नहीं चल सकते, उस दिशा में हम काम करना चाहते हैं। आज चाइना से स्टील हमको लाना पड़ रहा है। हम स्टील को आयरन और होने के बावजूद भी उत्पादन नहीं करते। हमें हमारी जो खनिज संपदा है, आखिरकार जो लोग अर्थशास्त्र के पंडित हैं वो भली भांति जानते हैं पैसा आएगा कहां से, देश को विकास करना है तो धन कहां से आएगा, धन कहां से पैदा होगा। तीन प्रमुख जगहें हैं, तीन प्रमुख जगह हैं जहां से पैसा ज्यादा से ज्यादा आने की संभावना है। एक, हमारी उर्वरा भूमि से हम जितना ज्यादा मूल्यवान उत्पादन करें। दूसरा, हमारी खनिज संपदा, उसमें वैल्यू एडिशन करके, मूल्य वृद्धि करके उसमें से हम नए प्रोडक्ट बनाएं, हमारे खजाने में पैसा आता है। और तीसरा, सवा सौ करोड़ देशवासियों की ताकत, उनका हुनर, हमारे नौजवानों की स्किल, हमारे नौजवानों की बुद्धि, हमारी ज्ञान शक्ति, हमारी कौशल्य शक्ति, वो रुपयों को पैदा कर सकती है। और इसलिए हमने इन तीन ही धाराओं को लेकर के एक तरफ देश के नौजवानों को हुनर सिखाना, दूसरी तरफ खनिज संपदा में मूल्य वृद्धि करना और तीसरी तरफ सॉइल हेल्थ कार्ड जैसे प्रयोगों के द्वारा, प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना के द्वारा किसानों को पानी पहुंचा करके, जमीन की परख करके उत्तम से उत्पादन कैसे हो उसके रास्ते दिखा करके कम जमीन में ज्यादा उत्पादन, परिवार की आर्थिक स्थिति को सुधारे ऐसा उत्पादन, उस दिशा में हम काम कर रहे हैं। और मुझे विश्वास है एक साल के भीतर भीतर हमने पाया है, आज सारी दुनिया कहने लगी है, आज हिंदुस्तान दुनिया में, मेरे प्यारे भाइयों बहनों गर्व कीजिए, पूरा विश्व कह रहा था एक साल पहले कि हिंदुस्तान डूब जाएगा, हिंदुस्तान कुछ नहीं कर सकता, हिंदुस्तान लुढ़क गया है, दुनिया की आर्थिक रचना में अब हिंदुस्तान अपनी जगह नहीं बना सकता, ये सारी दुनिया ने मान लिया था। एक साल के भीतर भीतर पूरा विश्व एक स्वर से कह रहा है, आईएमएफ हो, वर्ल्ड बैंक हो, मूडीज हो, हर कोई, दुनिया की जितनी रेटिंग एजेंसी है, सारी रेटिंग एजेंसी कह रही है भारत आज दुनिया का सबसे तेज गति से आगे बढ़ने वाला देश बन गया है। दुनिया का सबसे तेज गति से आर्थिक विकास करने वाला देश बन गया है। भाइयों बहनों, मजबूत नींव रख दी गई है एक साल के भीतर भीतर, और मजबूत नींव को देख करके दुनिया कहने लगी है कि विश्व की अर्थरचना में भारत तेज गति से अपनी जगह बना रहा है। भाइयों बहनों, खास करके नौजवानों को रोजगार देना है, गरीबी के खिलाफ लड़ाई लड़नी है, नौजवानों की ताकत से लड़नी है। सरकार और साथ जनता साथ मिलजुल करके चलें तो हम कैसा परिवर्तन ला सकते हैं, इसका ये उत्तम उदाहरण है। मैं चाहता हूं बंगाल भी विकास की नई ऊंचाइयों पर पहुंचे और जो बंगाल का भव्य इतिहास था, पूरे हिंदुस्तान की आर्थिक दौर बंगाल के हाथ में हुआ करती थी। देश को आर्थिक ताकत देने का काम कभी बंगाल किया करता था, वो ताकत फिर से मिलेगी। बंगाल बहुत आगे बढ़ेगा, पूर्वी हिंदुस्तान को आगे बढ़ाएगा। इतना ही नहीं, पूर्व के देशों के साथ हमारे संबंधों को मजबूत बनाने में बंगाल की आर्थिक ताकत बहुत काम आने वाली है। इसलिए राष्ट्रीय कारणों से, अंतर्राष्ट्रीय कारणों से पूर्वी हिंद दुनिया की ओर आगे बढ़ने के लिए जब हमारी एक्ट ईस्ट पॉलिसी है, तब बंगाल की एक बहुत बड़ी अहम भूमिका है। और मुझे विश्वास है कि TEAM INDIA की ये ताकत, केंद्र और राज्य की मिलकर के आगे बढ़ने की ये ताकत हमारी सारी सपनों को पूरा करने में काम आएगी। इसी एक विश्वास के साथ मैं फिर एक बार आप सबका हृदय से धन्यवाद करता हूं और मैं सभी मेरे मजदूर भाइयों बहनों को विश्वास दिलाता हूं कि आपका पसीना बेकार नहीं जाएगा, आपका पसीना बेकार नहीं जाएगा। आपका पसीना ही है जो पूरे विश्व में हिंदुस्तान की आबोहवा को बदलेगा। ये मेरा विश्वास है। मेरी बहुत बहुत शुभकामनाएं, बहुत बहुत धन्यवाद।